Gulbarga Aman Nagar Unity Welfare Society की जानिब से दृष्टि हॉस्पिटल के साथ collaboration कर free eye checkup and free eye operation camp organise किया गया था। मालगत्ती क्रॉस इत्तेहाद चौक अमन नगर में यह कैंप 14 जनवरी को काफ़ी कामयाब हुआ है, जिसमें 300 से ज़्यादा लोगों ने फ़ायदा हासिल किया है। इस कैंप में कुल 300 लोगों का आई चेकअप हुआ, जिसमें कुल 70 लोगों को ऑपरेशन की ज़रूरत है। तमाम 70 मरीजों का दृष्टि आई केयर हॉस्पिटल में बिल्कुल फ्री ऑपरेशन किया जाएगा। इस मौके पर Aman Nagar unity social welfare society के प्रेसिडेंट जनाब हैदर अली नामदार, वाइस प्रेसिडेंट मजहर अली, नायब सदर Abu Bakr, general secretary Subhan Patel, treasurer Mateen Sheikh, active member Rafiq Patel और दीगर कई कमेटी के जिम्मेदार यहाँ मौजूद थे। और इस मौके पर दृष्टि आई केयर हॉस्पिटल से डॉक्टर्स की टीम ने 300 लोगों का Free Eye Checkup कर एक बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। ये एक बहुत बड़ी बात है कि इस कैंप के जरिए कुल 70 गरीब ज़रूरतमंद मरीजों का फ्री में आंखों का ऑपरेशन किया जाएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें।
आज बहुत बड़ी खुशी का दिन है कि हम Aman Nagar Unity Welfare Society की जानिब से और आई दृष्टि केयर वालों से राब्ता पैदा करके आज अमान नगर के और अतराफ़ व अकनाफ के महल्ले वालों से जो भी ज़रूरतमंद लोग हैं, हम 300 से ज़्यादा लोगों का आज मुआयना करवाए हैं। और कम से कम इसमें जो मेजर थे 60 से 65 आदमी का जो ऑपरेशन के लिए कॉल, कॉल किया गया है और इनका ऑपरेशन 2 या 3 दिन में आई दृष्टि केयर जानिब से किया जाएगा। और इसमें Unity Welfare Society entire team, इसमें जो हमारे चेयरमैन हैदर अली साहब है और हम लोग जो है एंटायर टीम पार्टिसिपेट किए थे, इसमें तमाम लोगों को सहूलत पहुंची है। और इंशाअल्लाह इसी तरीके से आने वाले दिनों में और भी जो भी काम होंगे हमारी सोसाइटी की जानिब से अवाम की खिदमत और उनकी फलाह और बहबूद के लिए और डेवलपमेंट के लिए हम काम करते हैं बोल के मैं ये बात आप मीडिया के थ्रू कहना चाहता हूँ।
ಆ, ಇವತ್ತು ಕಲಬುರಗಿಯಲ್ಲಿ Aman Nagar Unity ವೆಲ್ಫೇರ್ ವತಿಯಿಂದ ಮತ್ತು ದೃಷ್ಟಿ ಕಣ್ಣಿನ ಆಸ್ಪತ್ರೆ, ಆ, ಇವತ್ತು ಕಣ್ಣಿನ ಉಚಿತ ಕಣ್ಣಿನ ತಪಾಸಣೆ ಶಿಬಿರ ಹಮ್ಮಿಕೊಳ್ಳಲಾಗಿತ್ತು. ಮತ್ತು ಇದರಲ್ಲಿ ಮುನ್ನೂರು ಜನಕ್ಕೂ ಹೆಚ್ಚು ಜನಕ್ಕೂ ಕಣ್ಣಿನ ತಪಾಸಣೆ ಮಾಡಲಾಯಿತು. ಮತ್ತು ಇದರಲ್ಲಿ ಎಪ್ಪತ್ತು ಜನರು ಕಣ್ಣಿನ ಶಸ್ತ್ರಕ್ರಿಯೆಗೆ ಆಯ್ಕೆಯಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಅವರನ್ನು ಮುಂದಿನ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ಅಥವಾ ಮುಂದಿನ ಎರಡು ದಿನ, ಎರಡು ಮೂರು ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ಉಚಿತವಾಗಿ ಕಣ್ಣಿನ ಒಂದು ಶಸ್ತ್ರಚಿಕಿತ್ಸೆ ಮಾಡಲಾಗುವುದು. ದೃಷ್ಟಿ ಕಣ್ಣಿನ ಆಸ್ಪತ್ರೆ, ಆ, ಗಚ್ಚಿನ ಮನಿ ಟವರ್ಸ್ ಬಿಗ್ ಬಜಾರ್ ಎದುರುಗಡೆ, ಆ, ಒಂದು ದರ್ಗಾ ರಸ್ತೆಯಲ್ಲಿ ಈ ಆಸ್ಪತ್ರೆ ಇರ್ತದೆ.
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमारे Aman Nagar unity social welfare society के जानिब से आज हमारे अमन नगर के अंदर दृष्टि आई केयर हॉस्पिटल के एंटायर टीम के जानिब से यहाँ पर आज एक फ्री आई टेस्ट कैंप और साथ ही साथ फ्री में ऑपरेशन करने का यहाँ पर आज जितने भी यहाँ पर लोग आकर इंक्वायरी किए, उनका टेस्ट किया गया। उस टेस्ट में नियर अबाउट 300 लोग यहाँ पर आए थे। उस 300 लोगों में से जो दृष्टि आई केयर हॉस्पिटल के डॉक्टर्सों ने उसमें आइडेंटिफाई किए कि 60 टू 70 पेशेंटों को वो ऑपरेशन करने के पेशेंट्स यहाँ पर पॉजिटिव मिले हैं। तो इंशाअल्लाह आने वाले दो दिन के अंदर इन तमाम पेशेंटों को दृष्टि आई केयर हॉस्पिटल पर इनको बुलाकर वहाँ पर इनका मेडिकल चेकअप कर कर मेडिकल चेकअप का जो भी ब्लड टेस्टिंग होता है बराबर वो भी बिल्कुल फ्री में किया जा रहा है और ऑपरेशन भी पूरा कम्प्लीटली दृष्टि आई केयर हॉस्पिटल के टीम के जानिब से कम्प्लीटली फ्री में उनको ऑपरेशन किया जाएगा। और ख़ास करके मैं इस मौके पे हमारे यूनिटी सोशल वेलफेयर सोसाइटी के एंटायर टीम को मैं दिल से उनको सल्यूट करता हूँ और उसके साथ ही साथ दृष्टि केयर हॉस्पिटल के एंटायर टीम मैनेजमेंट जितने भी लोग हैं आज उनको भी मैं दिल से उनको सल्यूट और शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि ये लोगों ने आज यहाँ पर अमन नगर के अंदर हमारे यूनिटी सोशल वेलफेयर सोसाइटी के नेतृत्व में ये लोग आज अवाम के लिए जो आज गरीब जो भी लोग हैं अवाम के जो भी आँखों के रिलेटेड जो उनके ऑपरेशन के लिए ये लोग फ्री में यहाँ पर सर्विस दे रहे हैं, तो मैं दिल से इनका शुक्रिया अदा करता हूँ, इनको सल्यूट भी करता हूँ। क्यों बोले तो मैंने ऐसे ऐसे लोगों को देखा हूँ, कई ऐसे लोग बुजुर्ग हजरात हो या गोर गरीब हो, मुस्तहिक जितने भी जैसे भी लोग ऐसे ऐसे कंडीशन में लोगों को देखा हूँ मैं, वो लोग उनका ऑपरेशन करवाने के लिए उनके पास पैसा ना रहने से कईयों लोग दो दो तीन तीन चार चार पाँच साल से ऑपरेशन कराने के लिए हॉस्पिटल के करीब नहीं जा सक रहे वो लोग। आज अल्लाह का बड़ा करम है, हमारे यूनिटी सोशल वेलफेयर सोसाइटी के एंटायर टीम की कोशिश और दृष्टि आई केयर हॉस्पिटल के एंटायर टीम यहाँ पर आज हमारे कमेटी के साथ जुड़ के वो लोग नियर अबाउट 60 टू 70 लोगों का ऑपरेशन करने का वो जिम्मेदारी उन्होंने उठा रहे हैं। मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करता हूं कि जो जिस अंदाज से ये लोग अवाम की खिदमत अंजाम दे रहे हैं वो वो चीज़ फ्री में कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने पैसा लेके करते रहे तो मैं इनके बारे में नहीं बोलता था। आज ये लोग जो फ्री में जो वो अवाम का ऑपरेशन, आंखों का ऑपरेशन जो कर रहे हैं, उसका अजर बराबर इनके दृष्टि आई केयर के एंटायर टीम को मिलेगा। और अल्लाह ताला इनकी जो भी हॉस्पिटल जो चला रहे हैं उनमें उनको बरकत अता करे और हमारी एंटायर टीम को भी अल्लाह ताला इसी तरीके से अवाम की खिदमत करने का मौका हमको जब तक इस दुनिया है, जब तक उस जब तक हमारी यूनिटी सोशल वेलफेयर सोसाइटी की आ, कमेटी को ज़िंदा रखे, मैं यही अल्लाह ताला से दुआ करूंगा, क्योंकि हम शुरू से लेके हमारी committee unity social welfare society अवाम के हर वो मसाइल पर खड़ा उतर कर उनके मसलों को हल करने की पूरी कोशिश जब डे वन से लेके आज तक भी कर रहे हैं और आखिरी सांस तक भी हम बराबर अवाम की खिदमत के लिए हमारी entire unity total unity social welfare society की टीम अवाम के बीच में रहेंगी। और आखिर में मैं हमारे यूनिटी सोशल वेलफेयर सोसाइटी के तमाम ज़िम्मेदारान का शुक्रिया और साथ ही साथ दृष्टि आई केयर के एंटायर मैनेजमेंट टीम और एंटायर डॉक्टर्स को मैं दिल से उनको शुक्रिया अदा करते हुए मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ।